तो हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel S M I I पे। और इस वीडियो में हम बात करेंगे comfort intech limited की, जिसका B S C code five three one two one six है। आजकल ये स्टॉक बहुत ही तेज़ी से भाग रहा है। आज भी इस स्टॉक में 4.63 परसेंट की रैली देखने को मिली है और ये स्टॉक 5.65 के लेवल पर चला गया है, ट्रेड कर रहा है एट 11:39 AM। तो दोस्तों market में भी अच्छा ट्रेंड है और ये स्टॉक भी बहुत ही तेज़ी से भाग रहा है। तो आइए देख लेते हैं कि क्या आने वाले टाइम में इस स्टॉक में कुछ रैली होगी या इसमें कुछ प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी। क्योंकि दोस्तों क्या होता है, जब भी आप किसी स्टॉक में निवेश करते हो तो उस कंपनी के फंडामेंटल जरूर चेक कर लो, टेक्निकल पैरामीटर जरूर चेक कर लो, क्योंकि कभी भी कोई भी स्टॉक एक डायरेक्शन में नहीं चलेगा। तो यदि आप सही वैल्यूएशन पे सही स्टॉक को सिलेक्ट करोगे तो ही आपका जो है यहाँ पे पैसा बनेगा। तो आइए दोस्तों comfort intech के fundamentals थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं, आने वाले टाइम में क्या ट्रेंड्स रहेंगे वो भी जान लेते हैं। तो एंड तक जरूर हमारे वीडियो के साथ बने रहें। सबसे पहले दोस्तों नए आए हो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कर लें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो अच्छी लगी इसे लाइक भी कर दें, आगे शेयर करना मत भूलें। तो आइए सबसे पहले इसके स्टॉक की परफॉर्मेंस देख लेते हैं। लास्ट फाइव डेज़ का डाटा देख लो, इस स्टॉक में वन पॉइंट एटी वन परसेंट की जो है रैली है। पहले गिरावट के बाद अच्छी रिवर्सल इस स्टॉक में हो रही है। वन मंथ का चार्ट पैटर्न देख लो तो इस स्टॉक में 54 परसेंट से भी ज़्यादा रैली हो चुकी है। तो अब शॉर्ट टर्म में ये जो स्टॉक है हमने जैसे पहले बताया है 5.60 के अराउंड जो है रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। तो आजकल ये जो स्टॉक है इसी लेवल के अराउंड ही ट्रेड कर रहा है। आने वाले टाइम में यदि ये स्टॉक इसके ऊपर एक ब्रेकआउट देता है तो फर्दर मोमेंटम इस स्टॉक में बन सकता है, अदरवाइज इसमें प्रॉफिट बुकिंग भी आ सकती है, क्योंकि इसका जो रेजिस्टेंस लेवल है फाइव है। फाइव से लेके फाइव पॉइंट सिक्सटी का लेवल इसका करंटली एक कंसोलिडेशन रेंज देखने को मिला हुआ है। तो अभी ये जो स्टॉक है इस लेवल को ब्रेक करता दिखाई दे रहा है, लेकिन शाम को क्लोजिंग पे इसकी प्राइस चेक करना बहुत ही ज़रूरी है। तो यदि ये स्टॉक 560 के ऊपर क्लोजिंग देता है तो एक पॉजिटिव इंडिकेशन जरूर देखने को मिल सकती है, क्योंकि सिक्स मंथ में देखोगे 90 परसेंट के बढ़िया रिटर्न्स ही इस स्टॉक में देखने को मिले हुए हैं। तो जैसे ही इस स्टॉक ने फोर का लेवल क्रॉस किया, बहुत ही बड़ी ब्रेकआउट इस स्टॉक में देखने को मिल गई। यदि हम वन ईयर का डाटा देखें तो वन ईयर में और भी अच्छे ट्रेंड्स इस स्टॉक में देखने को मिलेंगे। 120 परसेंट के रिटर्न्स हैं और फाइव ईयर्स में देखो मल्टी बैगर रिटर्न्स हैं, 400 परसेंट से भी ज़्यादा रिटर्न्स देखने को इस स्टॉक में मिल गए हैं। तो लॉन्ग टर्म में क्लियरली ये स्टॉक एक मल्टी बैगर स्टॉक है। दोस्तों जो अच्छी कंपनीज हैं लॉन्ग टर्म में जरूर आपको अच्छा पैसा कमा के देती हैं, क्योंकि दोस्तों शॉर्ट टर्म में क्या होता है, चलो अप्स एंड डाउन चलते रहते हैं। एक बार कोई नेगेटिव न्यूज़ आ गई जहाँ कंपनी के नंबर नेगेटिव आ गए तो वो चलता रहता है, लेकिन यदि कंपनी अच्छी है तो लॉन्ग टर्म में जरूर आपको अच्छा पैसा ही कमा के देगी। दोस्तों Comfort Intech mainly finance and N F B F C sector में काम करती है, ये इसका मेन कंपनी का बिजनेस है।
और आजकल इसकी जो सबसे बड़ी स्ट्रेंथ यही है कि टेक्निकली ये स्टॉक बहुत ही स्ट्रॉन्ग पोजीशन में दिख रहा है। टेक्निकली ये स्टॉक बुलिश मोमेंटम शो कर रहा है, अपने ऑल टाइम हाई पे के पे trade कर रहा है। पहले इसने अपने निवेशकों को स्टॉक स्प्लिट भी दिया था, तो कंपनी अच्छी है, अपने निवेशकों को भी जो है वो बनाजा देती रहती है, कभी स्टॉक स्प्लिट मिल जाता है, डिविडेंड भी अच्छा देती है। <clears throat> तो एक बार इसके लॉन्ग टर्म के फंडामेंटल ज़रूर जान लेते हैं। दोस्तों, किसी भी स्टॉक में निवेश करने से पहले उसके फंडामेंटल ज़रूर एक बार अच्छी तरह स्टडी करो। करंटली यदि इसकी वैल्यूएशन देखें तो कोई ज़्यादा नहीं है, पीई मल्टीपल्स टीटीएम बेसिस पे 25.68 चल रहे हैं, जबकि सेक्टर की पीई रेशो देखो 29 की है। तो सेक्टर के मुकाबले अभी भी ये जो स्टॉक है सस्ता है। इतने बढ़िया रिटर्न्स देने के बाद अभी भी ये स्टॉक सस्ता है। प्राइस टू बुक रेशो भी इतनी ज़्यादा नहीं है, 1.57 की है। तो कंपनी आजकल इस बहुत ही ब्यूलिश ट्रेंड जरूर शो कर रही है। इसका टेक्निकल चार्ट देखो तो ये स्टॉक जो है बहुत ही स्ट्रॉन्ग जो है मोमेंटम शो करता है। टेक्निकल चार्ट में देख सकते हो ये स्टॉक आजकल बहुत ही ब्यूलिश मोमेंटम में चला गया है और बहुत ही जो स्ट्रॉन्ग जो है अपना मोमेंटम शो करता दिखाई दे रहा है। तो 5.60 के राउंड जैसे हमने पहले ही बताया है, इसका एक बड़ा रेजिस्टेंस जोन भी आपको देखने को मिल सकता है। तो 5.60 का लेवल एक बहुत ही बड़ा एक रेजिस्टेंस जोन यहाँ पे आज देखने को मिला है। इसके चार्ट की, इसकी प्राइस की परफॉर्मेंस देखो दोस्तों, वन वीक से लेके और थ्री ईयर का डाटा देखो, कंटिन्यूसली इसमें जो है वो बढ़िया रिटर्न्स ही मिलते जा रहे हैं। जैसे जैसे इसको आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर रहे हो वैसे वैसे आपके रिटर्न्स बढ़ रहे हैं। तो थ्री इयर्स में ये स्टॉक जो है 986% के मल्टी बैगर रिटर्न्स देखने को शो कर रहा है। क्योंकि दोस्तों पैसा तो लॉन्ग टर्म में ही बनता है, पैसा पेशेंस पेशेंस से ही बनता है, अच्छे क्वालिटी के स्टॉक्स को होल्ड करने से ही बनता है। तो यहाँ पे क्लियरली एग्जांपल है, वन वीक में 21% के रिटर्न्स हैं, वन मंथ में 55% के रिटर्न्स हैं, थ्री मंथ में 80% के रिटर्न्स हैं, ईयर टिल डेट में 116% के रिटर्न्स हैं, वन ईयर में 117% के रिटर्न्स हैं, जबकि थ्री ईयर्स में 988% के मल्टी बैगर रिटर्न्स हैं। तो जैसे जैसे इसको आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर रहे हो, आपके पैसे बढ़ते ही जा रहे हैं, मल्टीप्लाई ही होते जा रहे हैं। यही इंडिकेशन है कंपनी के जो है अच्छी परफॉर्मेंस की। क्योंकि दोस्तों लेटेस्ट क्वार्टरली नंबर्स देख लो, कंपनी के मार्च क्वार्टर के नंबर बहुत ही शानदार रहे हैं। Net sales thirty one point eighteen crore आई है, यहाँ पे 26.8% का जंप है। तो ये भी एक इंडिकेशन है क्योंकि नंबर पॉजिटिव आने के कारण ये स्टॉक बहुत ही तेज़ी से भागता दिखाई दे रहा है। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स भी इस पर बहुत ही पॉजिटिव हैं। आइए लॉन्ग टर्म के fundamentals एक बार चेक कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे फाइव इयर्स का रेवेन्यू का डाटा देख लो तो आपको सारा कुछ क्लियर हो जाएगा। देखो दोस्तों रेवेन्यू जो है यहाँ पे जो शो किया है 18 से लेके 22 तक का डाटा है, तो आप देख सकते हो कंपनी का रेवेन्यू कंटिन्यूसली बढ़ रहा है। 2018 में इसका रेवेन्यू 22 करोड़ था, 19 में 53 करोड़ हो गया, 2020 में 59 करोड़ हो गया, 2021 में 85 करोड़ हो गया, जबकि 2022 में 111 करोड़ हो गया। तो लास्ट फाइव इयर्स में कंपनी का जो रेवेन्यू है नियरली फाइव टाइम्स ग्रो कर गया है। तो सी ए जी आर ग्रोथ बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, बहुत ही पॉजिटिव है।
तो ये एक इंडिकेशन है दोस्तों, कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है। जबकि शेयर होल्डिंग देखो, प्रमोटर की होल्डिंग बहुत ही बढ़िया है, 57.46% की प्रमोटर की होल्डिंग है, एफ आई एस के पास 1.49% की होल्डिंग है। तो एक अच्छा मिक्स शेयर होल्डिंग पैटर्न जरूर यहाँ पे देखने को मिल रहा है। एफ आई एस का भी अच्छा पैसा इस कंपनी में लगा हुआ है। ऊपर से कंपनी का डेप्ट टू इक्विटी रेशो जो है वो नियरली नील है। कंपनी जो है डिफरेंट टाइप के मार्केट ऑपरेशंस करती है, कैपिटल सेक्टर में, एन बी एफ सी सेक्टर में कंपनी का बिजनेस है, investment, finance, software activities company करती है। And these are the services offered by the company includes corporate banking under the offers that is syndication of the rupee and foreign currency loans, trade finance and the bill, मतलब डिफरेंट टाइप के फाइनेंशियल जो सर्विसेज है वो कंपनी प्रोवाइड करती है। यदि इसकी कंपैरिजन करें डिफरेंट पीएस के साथ, मार्केट कैप के अकॉर्डिंगली बहुत ही छोटी कंपनी है, 181 करोड़ का इसका मार्केट कैप है। और बजाज फाइनेंस उनके कंपैरेटिवली चोला इन्वेस्टमेंट फाइनेंस बहुत ही छोटी कंपनी है, पीई रेशो 25 की है, बहुत ही सही है। और प्राइस टू बुक रेशो भी सही है, एक से भी कम है। R O E percentage six point seventy four percent की है, चलो डिसेंट है। और डेप्ट टू इक्विटी रेशो भी नियरली नील है। तो ये जो सारे fundamentals हैं पॉजिटिव हैं, ये इंडिकेशन दे रहे हैं कि लॉन्ग टर्म के लिए ये स्टॉक एक multibagger स्टॉक है। दोस्तों थोड़ा सा यदि आप वॉलेटिलिटी को बियर कर सकते हो एक दो साल के लिए, क्योंकि दोस्तों ऐसे नहीं है कि कभी भी एक स्टॉक एक डायरेक्शन में ही चलेगा, बीच में इस स्टॉक में भी आपको डिप मिलेगा, इसमें आपको जो है वो प्रॉफिट बुकिंग भी मिलेगी, ये स्टॉक नीचे भी आएगा, लेकिन कंपनी के फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है तो लॉन्ग टर्म में ज़रूर ये रिकवर कर जाएगा। लेकिन दोस्तों ऐसे कोई गारंटी नहीं होती है कि ये एक साल बाद चलेगा, दो साल बाद चलेगा, ऐसे कुछ भी यहाँ पे गारंटी नहीं होती है। लेकिन कंपनी अच्छी है, कंपनी के फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है, कंपनी का बिजनेस सही है, तो ज़रूर आपका पैसा रिकवर होगा, आज नहीं तो कल होगा। इसलिए हम आपको यही कहेंगे जो भी आपका सरप्लस मनी है, ऐसा नहीं है कि लोन लेके पैसा लगाना है, ऐसा कभी नहीं करना है, क्योंकि लोन वाला तो अपना पैसा वापस मांगेगा, कुछ फिक्स टाइम होता है, उसके बाद वो कहेगा कि मेरा पैसा वापस करो, नहीं तो आपका जो है इंटरेस्ट बढ़ता ही जाएगा, बढ़ता ही जाएगा। तो इसलिए लोन लगा के कभी भी किसी स्टॉक में पैसा नहीं लगाना है, स्पेशली penny स्टॉक में कभी भी पैसा नहीं लगाना है। तो हम आपको यही राय देंगे, अच्छा बिजनेस है, फंडामेंटल पॉजिटिव है, लॉन्ग टर्म के रेवेन्यू की ग्रोथ बहुत ही बढ़िया है, कंपनी ने पास्ट में अच्छे परफॉर्मेंस दी हुई है, तो जैसे ही इसमें कोई डिप मिलता है इस स्टॉक को बाई करो या सिप के थ्रू इसको एवरेज करो और लॉन्ग टर्म के लिए इस तरह के स्टॉक को होल्ड करो, तो ही आपको जो है यहाँ पे बढ़िया रिटर्न्स मिल पाएंगे। तो कंपनी के fundamentals, कंपनी के जो फाइनेंशियल रिपोर्ट है that is okay, zero on zero basis पे कंपनी के नंबर जो हैं वो कंटिन्यूसली ग्रो ही होते दिखाई दे रहे हैं, इसलिए हम आपको इस स्टॉक पे अकमुलेट की राय देंगे। और आजकल यदि इसका रेजिस्टेंस लेवल जो हमने आपको बता लिया है उस पर फोकस करें, पाँच से लेके पाँच पॉइंट सिक्सटी का एक बहुत ही कंसोलिडेशन रेंज निकल कर आ रहा है। यदि आज ये स्टॉक, क्योंकि आज इसमें पाँच फाइव पॉइंट सिक्सटी के ऊपर जो है एक ब्रेकआउट दिया है, अभी इसकी जो करंट मार्केट प्राइस है फाइव पॉइंट सिक्सटी सेवन की है, एक ब्रेकआउट जरूर देखने को मिला है। तो यदि आने वाले टाइम में भी ये स्टॉक कंटिन्यू करता है, ब्रेकआउट कंटिन्यू कर लेता है और फाइव पॉइंट सिक्सटी के ऊपर सस्टेन कर लेता है, तो फिर फर्दर इस स्टॉक में बहुत ही पॉजिटिव टारगेट देखने को मिल सकते हैं। इवन वन ईयर में ये स्टॉक आपका पैसा भी डबल कर सकता है। लेकिन दोस्तों ये जो इसका लोअर सपोर्ट है वो थ्री पॉइंट फोर्टी वन के अराउंड है। तो यदि ये स्टॉक कल को कभी भी थ्री एंड फोर के बीच में आपको मिलता है तो वो एक बेस्ट एंट्री पॉइंट होगा। ये हमारी आपको राय है, पर्सनल राय है। तो थोड़ा सा पेशेंस रखो, जल्दबाजी मत करो। यदि ये स्टॉक में कल डिप आएगा, आज नहीं तो कल दोस्तों डिप तो आएगा ही, जो भी शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हैं वो तो अपना प्रॉफिट बुक करेंगे ही। तो इसलिए यदि ये स्टॉक थ्री से लेके फोर के बीच में आपको मिलता है, फोर के राउंड यदि मिल जाता है, फोर इवन फोर से थोड़ा ऊपर भी मिल जाता है, तो आप इसको कमुलेट कर सकते हो। सिप के थ्रू ही इसको कमुलेट करो, ये हमारी आपको राय है। Thanks again दोस्तों, मिलेंगे नई वीडियो के साथ। अभी तक यदि आप हमारे चैनल के साथ नहीं जुड़े हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाएं, बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कर लें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल जाएगा।